राज्यवर्धन सिंह राठौड़ इस वक्त कुछ कह रहे हैं, सीधे लिए चलते हैं।
संघर्ष करते हुए उन्हें जो मान सम्मान दिया गया वित्त मंत्री के रूप में, रक्षा मंत्री या विदेश मंत्री के रूप में, वो यही हमारी भारतीय जनता पार्टी ने दिया। यही नहीं, उनकी तीन पीढ़ियां कांग्रेस के खिलाफ संघर्ष करती रही। ये वही कांग्रेस पार्टी है जिसने सत्तर साल तक एक बार भी राजस्थान के किसी राजपूत को केंद्र में मंत्री नहीं बनाया। ये वही कांग्रेस पार्टी है जिसने सर्जिकल स्ट्राइक्स में अपने बहादुर सिपाहियों के बलिदान का सबूत मांगा था। ये वही कांग्रेस पार्टी है जिसने जब देश चीन के साथ, चीन के विरुद्ध आंख में आंख डाल के खड़ा था तो पीछे आंख मिचोली खेल रहे थे। राजस्थान के स्वाभिमानी राजपूत आज से नहीं, आजादी से जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं। मैं याद दिलाता हूं राजस्थान के राजपूतों को कि महाराजा हनुत सिंह, अलवर युवराज प्रताप सिंह, इनकी जो संदिग्ध मृत्यु हुई उसके लिए कांग्रेस को ही जिम्मेदार माना जाता है। यही नहीं, महारानी गायत्री देवी जैसी व्यक्ति को तिहाड़ जेल में बंद करके यातनाएं देना का काम भी इसी कांग्रेस पार्टी ने करा था। ये क्या मान सम्मान करेंगे राजपूतों का? राजस्थान का हर एक राजपूत, हर एक स्वाभिमानी व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी की जो देशभक्ति वाली सरकार है उसके साथ आज से नहीं हमेशा से खड़ा रहेगा और आगे भी पूरी तरह मजबूती देता रहेगा पूरे भारत को।
सर, मानवेंद्र सिंह जी ने कहा है कि आ, उनके पिताजी जो लगातार बीजेपी की सेवा कर रहे थे उसके बावजूद उन्हें टिकट नहीं दिया गया 2014 के इलेक्शन में, और इस पर गहलोत साहब ने कहा कि वो प्राइम मिनिस्टर मटेरियल थे।
जसवंत सिंह जी का जो व्यक्तित्व था उसको कांग्रेस ने नहीं पहचाना। उनके जो परिवार का जो तीन पीढ़ियों ने जो काम करा वो कांग्रेस ने नहीं पहचाना, वो भारतीय जनता पार्टी ने पहचाना और इसीलिए उनको बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां दी गई। कोई और दूसरी पार्टी हमसे कब सवाल कर सकती है इन चीजों के ऊपर?
एक बड़ा बयान उन्होंने ये भी दिया कि मैं बीजेपी में जो सबसे जिन लोगों का मैं सम्मान करता हूं उन लोगों में मनोहर पर्रिकर जी है और उनकी जो बीमारी है वो राफेल है, उनकी उनकी जो उनका जो स्वास्थ्य खराब हुआ है।
जब वो रक्षा मंत्री थे और उन्होंने जो सर्जिकल स्ट्राइक्स करी तो यही कांग्रेस पार्टी थी जिसने उस समय तो उनका मान सम्मान नहीं करा, लेकिन उस समय प्रश्न उठाया और हमारे जो सिपाही थे उनकी देशभक्ति के ऊपर, उनके बलिदान के ऊपर सबूत मांगने की कोशिश करी। हमने जो काम करा है वो हर देशभक्त, हर देश का नागरिक साफ रूप से देख रहा है। ये एक व्यक्तिगत निर्णय है, बाकी मैं जनता पे छोड़ता हूं।
एक चीज उन्होंने ये भी कही जा रही है कि मानवेंद्र सिंह के कांग्रेस में शामिल होने के बाद में पश्चिमी राजस्थान में राजपूतों के लिए एक नया रास्ता, एक विकल्प खुल गया है कांग्रेस के रूप में।
राजस्थान के स्वाभिमानी राजपूत शुरू से लेकर आज तक हमेशा भारतीय जनता पार्टी और जनसंघ के साथ खड़े रहे हैं और आगे भी हमेशा खड़े रहेंगे।
तो राजपूत बीजेपी के साथ खड़े हैं हमेशा से और अब भी खड़े रहेंगे, ये कहना है राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का। जब मानवेंद्र सिंह ने कांग्रेस का दामन थाम लिया तो उस पर इन्होंने यहाँ पर ही बयान दिया है।